नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे TDS and TCS return file करने का पूरा प्रोसेस, ऑनलाइन मोड में भी, टिन फैसिलिटी सेंटर के जरिए भी। देखिए, TDS return file करना एक बेहद इजी सा काम है, कोई भी इसे खुद कर सकता है, बस जरूरत है इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को पहले समझने की। जैसे कि TDS return file करने का मेन पर्पस क्या होता है, इसके जरिए कौन सी इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट को चाहिए और उस इंफॉर्मेशन का अल्टीमेटली यूज क्या है। चलिए सबसे पहले तो हम इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को ही समझते हैं एक एग्जाम्पल के जरिए। सपोज करो हमारा एक बिजनेस है जिसका नाम है Accountants Club, और अगर हम कोई पेमेंट ऐसे एक्सपेंसेस की करते हैं जो कि TDS के दायरे में आते हैं, जैसे कि सैलरी, अदर देन सैलरी के केस में भी बहुत सारे दूसरे एक्सपेंसेस हैं जैसे कि डिविडेंड, रेंट, कमीशन वगैरह, इनकी लिस्ट को भी हम अलग से स्टडी कर सकते हैं। अब देखिए, इस टाइप की सभी पेमेंट्स हमारे बिजनेस के लिए तो एक्सपेंसेस होती हैं, लेकिन जो पार्टी इनको रिसीव करेगी उनके लिए तो ये इनकम होगी, यानी अब उन्हीं की इनकम में से टैक्स डिडक्ट करके TDS की सेंस में डिपॉजिट कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी होगी। बट ये अमाउंट जब हम गवर्नमेंट को डिपॉजिट कराते हैं, ये डिपॉजिट होता है हमारी कंपनी के टैन अकाउंट में मंथली चलान्स के जरिए। अब यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि एक्चुअल में तो ये टैक्स अमाउंट उन पर्सन्स का है जिनका हमने डिडक्ट किया है, यानी अब यही मेन पर्पज़ रहता है TDS रिटर्न्स फाइल करने का, जिसके जरिए टैक्स अमाउंट शिफ्ट करते हैं हम डिडक्टीज के पैन अकाउंट में। और इस पूरे प्रोसेस में जो पर्सन TDS डिडक्ट करता है उसे डिडक्टर और जिसका TDS डिडक्ट होता है उसे डिडक्टी कहा जाता है। इस पूरे कॉन्सेप्ट को और बेहतर ढंग से समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। पहले बात करते हैं TDS ऑन सैलरी की। जैसे कि सपोज करो अप्रैल 23 में हमने अपने एम्प्लॉयज़ ए बी सी डी का TDS डिडक्ट किया है। अब ये total TDS amount next month की सेवन्थ तक हमें डिपॉजिट कराना होगा। इसी तरह जो TDS हमने मई में डिडक्ट किया है उसे सेवन्थ जून से पहले डिपॉजिट करा देंगे और जो जून में डिडक्ट किया है उसे सेवन्थ जुलाई से पहले। अब देखिए, TDS चाहे हम अपने पाँच एम्प्लॉयज़ का डिडक्ट करें या फिर पचास का, लेकिन उसे डिपॉजिट तो एक सिंगल चलान के जरिए ही हम करते हैं, जिसकी वजह से इस पर्टिकुलर क्वार्टर के लिए गवर्नमेंट के पास हमारे इन तीन चलान्स की ही डिटेल होगी। लेकिन इस अमाउंट में किस किस एम्प्लॉई का और कितना कितना शेयर है ये इन्फॉर्मेशन पोर्टल के पास नहीं होगी। और अब यही डिटेल हमें प्रोवाइड करनी होती है TDS रिटर्न के जरिए। जैसे कि हमारा ये मई मंथ का चलान है, अब ये हमारे फोर एम्प्लॉयज से रिलेटेड है, जिनमें से ए का शेयर है ट्वेल्व हंड्रेड, बी का एटीन हंड्रेड, सी का फिफ्टीन हंड्रेड, डी का वन थाउजेंड। और इसी तरह हमारे जून मंथ का भी इन्हीं फोर एम्प्लॉय से रिलेटेड है। जुलाई की अगर हम बात करें, ये भी फोर पर्सन से ही रिलेटेड है, लेकिन इसमें अब एम्प्लॉय बी, सी, डी और ई हैं। और अगर हम इस पूरे क्वार्टर की बात करें तो डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरह से है, यानी यही वो मेन इन्फॉर्मेशन है जो प्रोवाइड करेंगे हम सैलरी की TDS रिटर्न में।
इसके अलावा अगर हम अदर देन सैलरी की भी बात करें, सपोज करो अप्रैल मंथ में हमने रेंट की पेमेंट पे TDS डिडक्ट किया है और साथ में कॉन्ट्रैक्ट अमाउंट पे भी। अब रेंट का TDS हम सेपरेट चलान पे सेक्शन 194 आई में डिपॉजिट कराएंगे और कॉन्ट्रैक्ट का 194 सी में। और इसी तरह इन्हीं दो डिडक्टी के लिए मई के भी दो चलान होंगे, लेकिन जून में रेंट का तो एक ही डिडक्टी है बट कॉन्ट्रैक्ट के केस में दो हैं। अब इन्हीं सिक्स चलान्स की डिडक्टी वाइज डिटेल हमें अपने फॉर्म नंबर 26 के में कुछ इस तरह से देनी है। इसके अलावा अगर हम TDS रिटर्न्स की बात करें तो उसके भी कुल मिला के चार अलग अलग फॉर्म्स हैं। सैलरी के केस में स्टेटमेंट फाइल की जाती है फॉर्म 24 के ऊपर और अदर देन सैलरी जितने बाकी एक्सपेंसेस हैं उनकी स्टेटमेंट फाइल होती है फॉर्म 26 के ऊपर। और जब हम TDS किसी नॉन रेजिडेंट का डिडक्ट करते हैं तो फिर हमारी स्टेटमेंट फाइल होती है 27 के ऊपर। और अगर हम TCS की बात करें तो उसकी रिटर्न फाइल होती है 27E के ऊपर। लेकिन रिटर्न प्रिपेयर करने से लेके फाइल करने तक का प्रोसीजर सभी केसेस में ऑलमोस्ट एक जैसा ही है। और अगर हम किसी पर्टिकुलर क्वार्टर में एक से ज़्यादा कैटेगरी के अंडर TDS डिडक्ट करते हैं तो फिर उनकी स्टेटमेंट भी अलग अलग ही फाइल होगी। ये सभी रिटर्न्स क्वार्टरली बेसिस पे फाइल होती हैं जिनकी ड्यू डेट कुछ इस तरह से है। और अगर हम इन्हें ड्यू डेट तक फाइल नहीं करते तो फिर two hundred rupees per day penalty भी है। देखिए, अब तक की हमारे डिस्कशन से एक बात तो बिल्कुल क्लियर हो जाती है कि TDS की रिटर्न प्रिपेयर करने में मेन रोल उन चलान्स का होता है जो हमने उस पर्टिकुलर क्वार्टर के लिए डिपॉजिट कराए हैं, क्योंकि अल्टीमेटली इसी अमाउंट को ही हमने डिडक्टी के अकाउंट में ट्रांसफर करना होता है रिटर्न के जरिए। तो चलिए अब हम रिटर्न फाइल करने का प्रैक्टिकल प्रोसेस शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम उन चलान्स को एक बार देख लेते हैं जिनको बेस लेके हम ये रिटर्न प्रिपेयर करेंगे। देखिए, कुल मिला के ये फोर चलान्स हैं, जिनमें से पहला है ये अप्रैल 23 की पेमेंट से रिलेटेड, जिसमें हमने अपने लैंडलॉर्ड मिस्टर ए का रेंट की पेमेंट पे TDS डिडक्ट किया है और फिर इसको सेवन्थ मई को डिपॉजिट कराया है अंडर सेक्शन 194 आई। और बिल्कुल इसी तरह ही मई के मंथ में जो हमने TDS डिडक्ट किया है उसको अंडर सेक्शन 194 आई सेवन्थ जून को डिपॉजिट कराया है, जिसकी डिटेल हमारी स्क्रीन पे है। एंड then जून 23 के रेंट का TDS हमने सेवन्थ जुलाई को डिपॉजिट कराया है। लेकिन इसी मंथ में रेंट के अलावा सेक्शन 194 सी में कॉन्ट्रैक्ट पे भी हमने दो पर्सन्स का TDS डिपॉजिट कराया है, जिसकी पेमेंट हमने थर्टी फर्स्ट जुलाई को की है ड्यू डेट के बाद, लेकिन इंटरेस्ट के साथ। यानी इस क्वार्टर में कुल मिला के ये फोर चलान्स हैं जिनके लिए हम रिटर्न प्रिपेयर करेंगे। देखिए, TDS return filing process को बिल्कुल सिंपल बनाने के लिए सबसे पहले हम एक काम कर सकते हैं और वो काम है पेमेंट डिटेल की समरी कुछ इस तरह से तैयार करना। वैसे तो इसमें ये वो सारी इन्फॉर्मेशन है जो अभी हमने डिस्कस की थी, लेकिन इसको हमने बिल्कुल वैसे तैयार किया है जैसे कि रिटर्न की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन इसके साथ साथ हमें कुछ और इन्फॉर्मेशन भी चाहिएगी, जैसे कि डिडक्टर की, जिसमें मेनली कंपनी का नाम, address, TAN number, PAN number और साथ में जो हमने इससे पहले TDS की रिटर्न फाइल की है उसका रिसीप्ट्स नंबर। डिडक्टर के साथ साथ हमें उस अथोराइज्ड पर्सन की डिटेल भी चाहिए जो कि रिस्पॉन्सिबल है TDS की रिटर्न फाइल करने के लिए, जैसे कि उसका नाम, डेजिग्नेशन, एड्रेस, पैन नंबर और मोबाइल। अब यहाँ पे ऑलमोस्ट वो सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है जिसकी ज़रूरत हमें TDS return प्रिपेयर करने में पड़ेगी। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं रिटर्न तैयार करने का प्रोसेस। वैसे तो TDS की रिटर्न बनाने के लिए कुछ थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर्स भी मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन income tax डिपार्टमेंट ने हमें जावा बेस्ड utility प्रोवाइड की है, जो कि न सिर्फ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है बल्कि इसके जरिए रिटर्न प्रिपेयर करना भी एक बहुत ईजी काम है। चलिए इस यूटिलिटी को डाउनलोड करने के लिए इसका कीवर्ड हम गूगल पे सर्च कर लेते हैं और फिर इस लिंक पे क्लिक करने से टैक्स नेटवर्क इंफॉर्मेशन की ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जिसमें यहाँ नीचे हमें E T D S, E T C S, R P U यानी रिटर्न प्रिपरेशन utility का ऑप्शन मिलेगा। साथ में इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पे अवेलेबल है और यहाँ पे ये डाउनलोड लिंक है इस यूटिलिटी के लेटेस्ट वर्जन का, जिसके फीचर्स की डिटेल इस लिंक पे क्लिक करके हम देख सकते हैं। देखिए ये जो करंट वर्जन है 4.7, ये फर्स्ट सितंबर 2023 को रिलीज़ हुआ है और इसमें क्या कुछ लेटेस्ट अपडेट हुआ है उसकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ नीचे हमें मिल जाएगी फॉर्म वाइज। वैसे तो इस यूटिलिटी के लेटेस्ट वर्जन अपडेट होते ही रहते हैं, लेकिन रिटर्न प्रिपेयर करने के प्रोसीजर में कोई चेंज नहीं आता। तो चलिए इस लिंक पे क्लिक करके यूटिलिटी को हम डाउनलोड कर लेते हैं और अब जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं इस डाउनलोड फोल्डर में ये अवेलेबल है। चलिए अपनी थोड़ी कन्वीनियंस के लिए इसको यहाँ से हम शिफ्ट करते हैं डेस्कटॉप पे एक नए फोल्डर में, जिसका नाम भी हम रख लेते हैं TDS return. और अब जैसे ही इस फोल्डर को हम ओपन करते हैं तो इसकी सारी फाइल्स हमें यहाँ पे नजर आएंगी। क्योंकि ये एक जावा बेस्ड utility है, इसलिए इसको रन करने के लिए हमारे सिस्टम पे जावा इंस्टॉल्ड होना चाहिए। और इस यूटिलिटी को रन करने के लिए फोल्डर में हमें एक एग्जीक्यूटेबल फाइल मिलेगी T D S underscore R P U underscore version number. इस पे क्लिक करते ही यूटिलिटी रन हो जाएगी, जिसके बाद स्क्रीन कुछ इस तरह से आएगी। देखिए ये TDS और TCS की कॉमन utility है, इसी के जरिए हम फॉर्म नंबर 24Q, 26q, 27q, 27eq prepare कर सकते हैं, रेगुलर रिटर्न प्रिपेयर करने के लिए भी और साथ में करेक्शन के लिए भी। यानी अब यहाँ सबसे पहले हमें अपना रेलिवेंट रिटर्न फॉर्म सेलेक्ट करके रेगुलर या फिर करेक्शन को सिलेक्ट करना है एंड then click करना है कंटिन्यू पे, जिसके बाद ये रिटर्न फॉर्म ओपन हो जाएगा। और इसमें कुल मिला के तीन मेन पेज हैं, जिसमें पहला है फॉर्म जो कि है जनरल इन्फॉर्मेशन और डिडक्टर की डिटेल के लिए, एंड then चलान है पेमेंट की डिटेल के लिए, और फिर अनेक्सचर वन डिडक्टी डिटेल के लिए। इसके साथ एक टैब और भी है अदर सर्विसेज ऑफ टिन का, जिसमें हमें जस्ट कुछ क्विक लिंक मिलेंगे। इन सभी सर्विसेज के लिए गूगल पे हम डायरेक्टली भी सर्च कर सकते हैं। देखिए अभी तो हमारी स्क्रीन पे फॉर्म नंबर 26 क्यू ओपन है, लेकिन अगर हम फॉर्म नंबर 27 क्यू को भी ओपन करते हैं तो ये भी बिल्कुल वैसा ही है। इवन अगर हम TCS का रिटर्न फॉर्म 27EQ open करें तो इसमें भी सेम टू सेम वही टैब हैं। इसके अलावा अगर हम सैलरी के केस में फॉर्म नंबर 24Q की भी बात करें तो उसकी भी ये सारी टैब बिल्कुल एज it is ऐसे ही हैं। लेकिन सैलरी के केस में डिफरेंस आता है सिर्फ एंड सिर्फ क्वार्टर नंबर 4 के रिटर्न में। इसमें हमारे दो टैब और ऐड हो जाते हैं, एनेक्सचर 2 और एनेक्सचर 3।
जिसमें हमें अपने सभी एम्प्लॉयज़ की सैलरी की एनुअल डिटेल देनी होती है। अदरवाइज फर्स्ट थ्री क्वार्टर बिल्कुल एज इट इज़ सेम रहेंगे। यानी इनमें से किसी भी रिटर्न फॉर्म को अगर हम अच्छे से समझ लें तो बाकी सभी रिटर्न फॉर्म की भी ऑटोमेटिकली प्रैक्टिस हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने रिटर्न प्रिपेयर करने का प्रोसेस फॉर्म नंबर 26 के ऊपर। अभी ओपन है इसकी फर्स्ट टैब यानी फॉर्म, और इसमें सबसे पहले हमें सेलेक्ट करना है अपना फाइनेंशियल ईयर जो कि है 23-24। उसके बाद हमें यहाँ से रेलिवेंट क्वार्टर को सिलेक्ट करना है। असेसमेंट ईयर इसमें ऑटोमेटिकली ही फिलअप हो जाएगा। और अब यहाँ पे हमें एंटर करना है अपने बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन यानी डिडक्टर का टैन नंबर, जो कि एकदम करेक्ट होना चाहिए। उसके बाद ये नेक्स्ट कॉलम तो करेक्शन के लिए है, लेकिन नीचे यहाँ पे एंटर करना है हमें अपनी कंपनी का पैन नंबर। और इस टैब में हमें सेलेक्ट करना है टाइप ऑफ डिडक्टी अपने बिजनेस के अकॉर्डिंगली। जैसे अगर हमारी पार्टनरशिप फर्म है तो ये सिलेक्ट करेंगे, लेकिन हमारा ये ऑर्गेनाइजेशन कंपनी है तो अकॉर्डिंगली हम इसे सिलेक्ट करेंगे। और इसके अलावा इस पहले सेक्शन में जितने भी रिमेनिंग कॉलम हैं ये सारे के सारे करेक्शन की रिटर्न में यूज़ किए जाते हैं। रेगुलर रिटर्न के केस में इनका कोई यूज़ नहीं है। तो चलिए मूव करते हैं सेक्शन नंबर टू यानी पर्टिकुलर्स ऑफ डिडक्टर में। और इसमें सबसे पहले आएगा हमारे बिजनेस का नाम। यहाँ पे कंपनी का नाम बिल्कुल वैसे ही टाइप करना है जैसे कि टैन नंबर में है, यानी स्पेलिंग बिल्कुल भी मिसमैच नहीं होने चाहिए। उसके बाद नीचे यहाँ ब्रांच या डिवीजन की जो भी आपके केस में डिटेल है उसे हम यहाँ पे एंटर करेंगे। और इसके अलावा ये जो कॉलम है DDO code, DDO registration number, PO code, PO registration number, ये सिर्फ फॉर्म नंबर 24 क्यू यानी सैलरी की रिटर्न से रिलेटेड हैं और फिलअप किए जाते हैं उस सिचुएशन में जब डिडक्टर गवर्नमेंट होती है। इसके अलावा हमारे लिए मैंडेटरी है यहाँ पे फिल करना कंपनी का एड्रेस, जिसमें mainly building number, name of premises, area या फिर location, name of city, then pin code, उसके बाद स्टेट को हमें यहाँ से सिलेक्ट करना है। और इसके बाद कंपनी का टेलीफोन नंबर, ईमेल एड्रेस को भी हम यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे इसने हमसे एक क्वेश्चन पूछा है कि क्या लास्ट रिटर्न के बाद आपका एड्रेस चेंज हुआ है। अगर कोई चेंज नहीं है तो हम नो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम अपनी कंपनी के जीएसटी नंबर को एंटर कर सकते हैं, लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है। और अब हम मूव करते हैं सेक्शन नंबर थ्री में, जो कि रिलेटेड है particulars of person responsible for deduction of tax, यानी इसमें डिटेल आएगी अथॉराइज्ड पर्सन की, जिसमें सबसे पहले यहाँ एंटर करना है हमें अथॉराइज्ड पर्सन का नाम, उसके बाद उसकी डेजिग्नेशन क्या है इस कंपनी में, एंड देन यहाँ पे हम फिल करेंगे इस अथॉराइज्ड पर्सन का पैन नंबर, और फिर इसके बाद रिमेनिंग इन्फॉर्मेशन बचती है इस अथॉराइज्ड पर्सन का एड्रेस। देखिए अगर कंपनी का एड्रेस और अथॉराइज्ड पर्सन का एड्रेस सेम है तो जस्ट हमें यहाँ सेम एज अबव पे क्लिक करना है, ये सारे एड्रेस के कॉलम ऑटोमेटिकली फिलअप हो जाएंगे। लेकिन एड्रेस अगर डिफरेंट है तो उसे अकॉर्डिंगली हम यहाँ पे एंटर करेंगे। एड्रेस के साथ साथ पर्सनल ईमेल और टेलीफोन नंबर्स भी यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे भी इसने क्वेश्चन पूछा है कि क्या लास्ट रिटर्न के बाद आपका एड्रेस चेंज हुआ है, तो अकॉर्डिंगली हम इसे सिलेक्ट करेंगे। एंड देन यहाँ पे एंटर करना है हमें अथॉराइज्ड पर्सन का मोबाइल नंबर, जो कि एक मैंडेटरी फील्ड है। लेकिन चलिए फ़िलहाल इसे हम एंटर नहीं करते और देखते हैं कि क्या इसकी एरर आती है।
और उसके बाद नीचे यहाँ पे एक और क्वेश्चन है कि क्या हमने लास्ट क्वार्टर की रिटर्न फाइल की है। अगर की है तो यहाँ पे यस सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ पे उस लास्ट रिटर्न का रिसिप्ट्स नंबर एंटर करना है। लेकिन हमारे इस केस में ये नया टैन नंबर है जिसकी वजह से पहले कोई रिटर्न फाइल नहीं हुई, तो हम अकॉर्डिंगली नो सेलेक्ट करेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा, अगर हमने यहाँ पे नो सेलेक्ट किया और सिस्टम में हमारी प्रीवियस रिटर्न मिली तो ये रिटर्न रिजेक्ट हो जाएगी। अब इसके साथ ही इस पेज की सारी रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन यहाँ पे प्रॉपरली फिल हो चुकी है। लेकिन नेक्स्ट पेज पे मूव करने से पहले हमें इस रिटर्न को सेव जरूर कर लेना चाहिए। चलिए इसे भी हम उसी फोल्डर में सेव कर लेते हैं जहाँ पे हमारी आरपीयू utility है। और अब इस फाइल को सक्सेसफुली सेव करने के बाद हम ओपन करेंगे नेक्स्ट टैब को, जो कि रिलेटेड है चलान से। और अब यहाँ पे सबसे पहले तो हमें इस ऐड रो बटन पे क्लिक करके उतनी नंबर ऑफ रो ऐड करनी है जितने नंबर ऑफ चलान हमारे इस पर्टिकुलर क्वार्टर से रिलेटेड हैं। इस पेज पे कुछ कॉलम हमें डार्क कलर में दिखाई देंगे और कुछ लाइट कलर में। ये डार्क कलर वाले कॉलम ऑटोफिल होते हैं और इन लाइट कलर के कॉलम में इंफॉर्मेशन हमें फिल करनी होती है। तो चलिए अब हम एंटर करते हैं अपने पहले चलान की डिटेल इस पहली रो में। और यहाँ कॉलम नंबर फोर में एंटर करना है TDS का अमाउंट जो कि है six zero four eight and then surcharge zero है, एजुकेशन सेस भी जीरो है, इंटरेस्ट भी नील है, फी भी जीरो है और पेनल्टी भी जीरो है। इसके बाद column number ten last tax deposit में हमें कुछ भी फिल नहीं करना। कॉलम नंबर इलेवन में हमारे इस चलान का ग्रैंड टोटल ऑटोमेटिकली आएगा। एंड then next column है फोर्टीन जिसमें हमें इन्फॉर्मेशन फिल करनी है और इसमें आएगा हमारे चलान का B S R code. And then column number sixteen में हमें एंटर करनी है इस चलान की डिपॉजिट डेट। इसके बाद कॉलम नंबर एटीन में आएगा चलान का सीरियल नंबर। कॉलम नंबर नाइनटीन में नो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा क्योंकि हमारी पेमेंट चलान के जरिए है, बुक एडजस्टमेंट के जरिए नहीं। और इसके बाद कॉलम नंबर ट्वेंटी में इंटरेस्ट की एलोकेशन है जिसमें जीरो ही रहेगा क्योंकि हमारे इस चलान में इंटरेस्ट है ही नहीं। इसके बाद कॉलम नंबर ट्वेंटी वन में भी जीरो रहेगा क्योंकि हमने कोई अदर पेमेंट नहीं की। And then column number twenty two में हमें सेलेक्ट करना है माइनर हेड ऑफ चलान जिसमें आएगा टू हंड्रेड क्योंकि ये पेमेंट हमने खुद से की है, किसी डिमांड के अगेंस्ट नहीं है। देखिए अब हमारे इस चलान नंबर वन की कंप्लीट डिटेल यहाँ पे फिलअप हो चुकी है। और अब हम अपने सेकंड चलान की डिटेल इस लाइन नंबर टू में बिल्कुल वैसे ही एंटर करेंगे, अमाउंट के साथ साथ इसका B S R code, date of deposit, challan serial number और फिर लास्ट में हमें सेलेक्ट करना है माइनर हेड ऑफ चलान। इसके बाद जो हमारा चलान नंबर थ्री है वो भी बिल्कुल same to same rent payment का ही है, सारी डिटेल पहले जैसी ही है। लेकिन इस क्वार्टर का जो हमारा लास्ट चलान है यानी चलान नंबर फोर, उसमें हमने सिक्स हंड्रेड रुपीज़ TDS के डिपॉजिट कराए हैं और उसके साथ साथ लेट पेमेंट की वजह से नाइन रुपीज़ इंटरेस्ट के। और अब अगर यहाँ टोटल अमाउंट डिपॉजिट के इस कॉलम को देखें तो इसमें सिक्स जीरो नाइन ऑटोमेटिकली आ चुका है। और फिर इसमें भी जो नेक्स्ट कॉलम्स हैं उनका प्रोसीजर अगेन वही, लेकिन ये जो इंटरेस्ट एलोकेशन का कॉलम है इसमें नाइन रुपीज़ ऑटोमेटिकली फिल हो चुके हैं। उसके बाद इसका भी माइनर हेड हम टू हंड्रेड सेलेक्ट करेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट पेज पे मूव करने से पहले अगेन इस फाइल को उसी लोकेशन में सेव कर लेते हैं।
और अब हम ओपन करते हैं इस रिटर्न का सबसे मेन पेज अनेक्सचर वन, जिसमें हमें फिल करनी है डिडक्टी डिटेल्स। यानी हमने जो TDS डिपॉजिट कराया है थ्रू चलान्स, उसे लिंक करेंगे डिडक्टी के नाम और पैन नंबर के साथ। और अब इसमें हमारा सबसे पहला काम है, हमें ऐड करनी है रो, जिसके लिए हम क्लिक करेंगे यहाँ इंसर्ट ए रो पे। देखिए, इस क्वार्टर में हमने टोटल फोर चलान्स के जरिए पेमेंट की है। अब उनकी तो फोर लाइंस ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैप्चर हो चुकी हैं, लेकिन इसमें जो मेन काम है, हमें हर चलान के आगे ये मेंशन करना है कि ये पर्टिकुलर चलान कितने नंबर ऑफ डिडक्टी से रिलेटेड है। जैसे कि चलान नंबर वन सिर्फ एक पर्सन से रिलेटेड है, इसी तरह सेकंड चलान में भी एक है और थर्ड में भी एक है। लेकिन जो हमारा चलान नंबर फोर है उसमें हमने दो डिडक्टीज़ के लिए TDS डिपॉजिट कराया है अंडर सेक्शन 194 सी, इसलिए इसमें नंबर ऑफ रिकॉर्ड में भी दो एंटर करके हम ओके पे क्लिक करेंगे। जिसके बाद हम यहाँ पे देख सकते हैं चलान नंबर वन टू थ्री के लिए तो एक एक लाइन ऐड हुई है, लेकिन चलान नंबर फोर के लिए दो लाइनें ऐड हुई हैं। इसके अलावा हमारे सभी चलान्स का B S R code, date of deposit और चलान्स का सीरियल नंबर भी इसमें ऑटोमेटिकली ही कैप्चर हुआ है हमारे प्रीवियस पेज से, जिसमें TDS पेमेंट यानी चलान्स की ये सारी डिटेल हमने फिलअप की थी। और अब यहाँ कॉलम नंबर सिक्स में हमें सेलेक्ट करना है कि कौन सा चलान किस पर्टिकुलर सेक्शन के अंडर पे हुआ है। जैसे ही हम यहाँ सेलेक्ट पे क्लिक करते हैं तो इस ड्रॉप डाउन में सभी सेक्शंस की लिस्ट आ जाएगी। और अगर इस चलान नंबर वन की बात करें, ये रिलेटेड है सेक्शन 194 आई से, लेकिन इसके अंडर भी दो कोड आते हैं, फोर आई ए है मशीनरी रेंट का और फोर आई बी है बिल्डिंग रेंट का। क्योंकि हमारा ये TDS बिल्डिंग रेंट से रिलेटेड है तो हम अकॉर्डिंगली सिलेक्ट करेंगे। इसके अलावा चलान नंबर टू और चलान नंबर थ्री भी सेम कोड से रिलेटेड है, यानी इनमें भी हम सिलेक्ट करेंगे फोर आई बी। लेकिन चलान नंबर फोर रिलेटेड है सेक्शन 194 सी से, तो इसका कोड 94 सी हम इसकी दोनों ही लाइनों में सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद कॉलम नंबर सेवन में TDS का अमाउंट भी ऑटोमेटिकली कैप्चर हो चुका है, साथ में इंटरेस्ट का अमाउंट भी। कॉलम नंबर टेन में चलान के टोटल को हम देख सकते हैं। और इसके बाद कॉलम नंबर ट्वेल्व में डिडक्टी का रेफरेंस नंबर एंटर किया जा सकता है, लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है। कॉलम नंबर थर्टीन ऑटोफिल है, लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट कॉलम है कॉलम नंबर फोर्टीन, जिसमें एंटर करेंगे हम डिडक्टी का पैन नंबर। और इस चलान नंबर वन का डिडक्टी है मिस्टर ए, तो उसका पैन नंबर हमें यहाँ बिल्कुल करेक्टली एंटर करना है। And then column number fifteen में डिडक्टी का नाम भी बिल्कुल वैसे ही एंटर करना है जैसे उसके पैन कार्ड पे है। और इसके बाद चलान नंबर टू में भी हमारा डिडक्टी मिस्टर ए ही है और साथ में चलान नंबर थ्री में भी, क्योंकि इन तीनों ही चलान में हमने रेंट का TDS डिपॉजिट कराया है। और इसके बाद चलान नंबर फोर में हमारे दो डिडक्टी हैं, जिनमें से एक है X Y Z and company, तो उसका पैन और डिडक्टी नेम यहाँ पे हमने एंटर करना है। और दूसरा डिडक्टी है मिस्टर बी, तो उसका भी पैन नंबर और नेम हम यहाँ एंटर करेंगे। एंड then column number sixteen में एंटर करनी है डेट ऑफ पेमेंट और क्रेडिट, यानी इसमें हमें अपने एक्चुअल एक्सपेंसेस के क्रेडिट होने की डेट एंटर करनी है। जैसे कि हमारे अप्रैल मंथ के रेंट का इनवॉइस फिफ्थ अप्रैल को जनरेट हुआ है, अब यही हमारी डेट ऑफ क्रेडिट भी मानी जाएगी।
और इसके बाद कॉलम नंबर 17 में आएगी हमारे एक्सपेंसेस की एक्चुअल वैल्यू, यानी जिस अमाउंट पे हमने TDS डिडक्ट किया है। जैसे कि अप्रैल मंथ का हमारा रेंट था sixty thousand four eighty. And column number eighteen में इस रेंट पे जितना हमने TDS डिडक्ट किया, क्योंकि रेंट पे TDS 10% से डिडक्ट होता है, सो हमने डिडक्ट किया six thousand forty eight rupees. And then column number nineteen and twenty surcharge और सेस के लिए है, क्योंकि रेंट पे ये एप्लीकेबल नहीं है, सो इनमें हमें जीरो एंटर करना है, इनको ब्लैंक नहीं रखना। इसके बाद कॉलम नंबर 21 में डिडक्शन का टोटल ऑटोमेटिकली आ जाएगा और कॉलम नंबर 23 में टैक्स डिपॉजिट यानी चलान का टोटल आ जाएगा। And then column number twenty fifth में आएगी डेट ऑफ डिडक्शन। देखिए, हमने अपने अप्रैल मंथ के रेंट की पेमेंट फिफ्थ अप्रैल को ही की थी, सो उसी दिन TDS भी डिडक्ट हो गया था। कॉलम नंबर 26 में हमें रीज़न देना होता है नॉन डिडक्शन या फिर लोअर या हायर डिडक्शन का, सो हमारे इस केस में ये एप्लीकेबल नहीं है। कॉलम नंबर 27 में आएगा डिडक्टी कोड, जिसमें टू ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड है क्योंकि हमने पेमेंट मिस्टर ए को की है जो कि एक इंडिविजुअल है, यानी other than company. And then column number 28 में हमें एंटर करना है कि TDS हमने किस रेट से डिडक्ट किया है। और इसके बाद ये जो कॉलम 30 से लेकर 36 तक हैं, ये सिर्फ कुछ स्पेसिफिक केसेस में ही फिल किए जाते हैं, अदरवाइज नॉर्मल केसेस में ये ब्लैंक ही रहते हैं। जैसे कि अगर हम कॉलम नंबर 30 की बात करें, यहाँ पे इंफॉर्मेशन हमें सिर्फ उस सिचुएशन में फिल करनी होती है जिस केस में डिडक्टी की इनकम टैक्सेबल ना हो और TDS को अवॉइड करने के लिए हमने सर्टिफिकेट लिया हो अंडर सेक्शन 197। और इसके बाद कॉलम नंबर 31 से लेकर 36 तक इंफॉर्मेशन उस सिचुएशन में फिल की जाती है जब TDS सेक्शन 194 एन के तहत एक करोड़ से ज़्यादा की कैश पेमेंट या कैश विड्रॉल पे डिडक्ट किया जाता है एक बैंक के केस में। अब देखिए, जैसे इस चलान की इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ पे फिल की है, बाकी सारे चलान की भी बिल्कुल इसी तरह ही फिलअप होगी। यहाँ पे डेट ऑफ क्रेडिट में इनवाइस की डेट डालेंगे। चलिए यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट हम और कर लेते हैं। मिस्टर बी के चलान की डेट है थर्टीएथ जून, लेकिन हम इसे गलत एंटर करते हैं एक जुलाई, सो दैट वैलिडेशन के दौरान एरर को रेक्टिफाई करना भी हम सीख सकें। एंड then column number 17 में वैसे ही हमें एक्सपेंसेस के अमाउंट को डालना है। कॉलम नंबर 18 में जो TDS डिडक्ट किया है, कॉलम नंबर 19 में सरचार्ज और कॉलम नंबर 20 में cess. And then column number 25 में date of deduction. Deductee code इसमें ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाता है पैन के accordingly. And then column number 28 में रेट ऑफ TDS. रेंट के केस में तो ये 10% ही है, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट के केस में ये 1% है जब डिडक्टी इंडिविजुअल हो। और इसके अलावा कॉलम नंबर 30 से लेकर 36 तक हमारे केस में एप्लीकेबल नहीं है। चलिए फर्दर प्रोसीड करने से पहले इस फाइल को हम एक बार फिर से सेव कर लेते हैं और अगेन मूव करते हैं अपने फर्स्ट पेज पे।
और अब यहाँ पे हमारा नेक्स्ट स्टेप है, हमें क्रिएट करनी है रिटर्न फाइल, जिसके लिए क्लिक करेंगे हम यहाँ क्रिएट फाइल पे। और अब यहाँ पे हमें एक मैसेज मिला है, हमने अथोराइज्ड पर्सन का मोबाइल नंबर एंटर नहीं किया था, क्योंकि ये एक मैंडेटरी इन्फॉर्मेशन है, इसलिए मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद ही हम फर्दर प्रोसीड कर पाएंगे। तो चलिए अगेन क्लिक करते हैं हम इस क्रिएट फाइल बटन पे, जिसके बाद स्क्रीन कुछ इस तरह से हमारे सामने आएगी। और अब ये स्टेप हमारी इस रिटर्न का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, जिसमें हम चलान इनपुट फाइल को अपनी इस utility में अपलोड करेंगे। लेकिन अब क्वेश्चन ये भी है कि इस स्टेप का बेसिक पर्पज़ क्या है। देखिए, अभी तक जो इन्फॉर्मेशन हमने अपनी कंपनी से रिलेटेड, साथ में जो चलान डिपॉजिट कराए हैं उनसे रिलेटेड यहाँ पे रिकॉर्ड की है, उसी डिटेल को हम income tax के डेटाबेस के साथ वेरीफाई करेंगे इस प्रोसेस के जरिए। और अगर इसमें कुछ मिसमैच हुआ तो फिर उसकी एरर आएगी और उस एरर को रेक्टिफाई करने के बाद ही हमारी रिटर्न फाइल जनरेट हो पाएगी। और अब इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए income tax के वेब पोर्टल से हमें चलान इनपुट फाइल को डाउनलोड करना होगा। तो चलिए ओपन करते हैं income tax का ये नया पोर्टल और फिर इसमें हम लॉगिन करेंगे अपनी कंपनी के टैन नंबर और उसकी डिटेल को यूज़ करते हुए, जिसके बाद टैन लॉगिन की ये स्क्रीन कुछ इस तरह से आएगी। और अब यहाँ हमें क्लिक करना है ई पे टैक्स इस ऑप्शन पे, जिसके बाद ई पे टैक्स की ये मेन स्क्रीन ओपन हो जाएगी। और फिर यहाँ हमें एक टैब मिलेगी पेमेंट हिस्ट्री की, जिस पे क्लिक करके हम अपने सभी पेड चलान्स की डिटेल देख सकते हैं। और इसके साथ ही एक टैब हमें और मिलेगी चलान स्टेटस इंक्वायरी यानी CSI file की। और अब इसी टैब से ही चलान इनपुट फाइल डाउनलोड होगी, जैसे कि यहाँ पे भी हम हेडलाइन देख सकते हैं, please enter payment dates for downloading challan file. और अब इस क्वार्टर के हमारे सभी चलान्स की जो डेट रेंज है वो शुरू होती है फर्स्ट अप्रैल से और ये चलान हमें मिलेंगे इकतीस जुलाई तक। यानी अब यहाँ पे हमें अपने चलान्स की डेट रेंज सेलेक्ट करने के बाद क्लिक करना है इस फिल्टर चलान पे, जिसके बाद इस डेट रेंज के सभी चलान्स की डिटेल यहाँ नीचे हमें दिखाई देगी। और जैसे कि हम यहाँ पे देख भी सकते हैं, ये वही चलान्स हैं जिनके बेस पे हमने अपनी TDS return 26Q को प्रिपेयर किया है। तो चलिए अब हम इस फाइल को डाउनलोड करते हैं, जिसके लिए हमें जस्ट यहाँ क्लिक करना है डाउनलोड चलान फाइल पे। और जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, देखिए ये फाइल हमारी डाउनलोड हो चुकी है। अभी ये फाइल हमारे इस डाउनलोड फोल्डर में है। चलिए अपनी कन्वीनियंस के लिए इस फाइल को भी यहाँ से कट करके हम अपने मेन फोल्डर में लेके जाते हैं डेस्कटॉप पे, जहाँ पे हमारी utility और रिमेनिंग फाइल्स हैं। देखिए अब यही वो फाइल है जिसको अपलोड करेंगे हम अपनी utility में। इस फाइल की एक्सटेंशन है डॉट सी एस आई यानी चलान स्टेटस इंक्वायरी। तो चलिए अगेन ओपन करते हैं हम अपनी TDS return की utility को। और अब यहाँ challan input file name with path में हमें उसी फाइल को सिलेक्ट करना है और जिसके लिए यहाँ ब्राउज पे क्लिक करके हमें ओपन करना है वही फोल्डर और फिर इस चलान इनपुट फाइल को सिलेक्ट करके क्लिक करना है ओपन पे, जिसके बाद इस फाइल का पाथ यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। और उसके बाद इस सेकंड लाइन में हमें उस पाथ को सिलेक्ट करना है जिसमें हम अपनी एरर फाइल को सेव करेंगे। देखिए इसके लिए भी जो डेस्कटॉप पे हमारा TDS return का ये फोल्डर है, इसी को ही हम सिलेक्ट कर लेते हैं। फाइल नेम utility ने अपने आप ही डिसाइड किया है। और अब जस्ट यहाँ हमें सेव पे ही क्लिक करना है, ये पाथ भी कॉपी हो जाएगा।
और इसके बाद इस कंसोलिडेट फाइल की ज़रूरत हमें करेक्शन की रिटर्न में पड़ती है, रेगुलर में नहीं। देखिए, अब ये सारे स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं और अब हमें इस फाइल को वैलिडेट करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना है। लेकिन वैलिडेट करने के बाद इसमें हमें एक मैसेज मिला है, एरर फाउंड ड्यूरिंग वैलिडेशन। और फिर जैसे ही हम यहाँ ओके पे क्लिक करते हैं, एरर फाइल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगी। और साथ में यहाँ पे हमें उस एरर का रीज़न भी मिलेगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे मेंशन है कि चलान नंबर फोर के इस डिडक्टी नंबर टू की जो हमने अमाउंट क्रेडिट की डेट एंटर की है वो इस पर्टिकुलर क्वार्टर से बिलोंग नहीं करती। देखिए ये वही मिस्टेक है जो कि हमने जानबूझ के की थी सो दैट हम रेक्टिफिकेशन का प्रोसीजर समझ सकें। और अब इस एरर को रेक्टिफाई करने के लिए इसे हम क्लोज करेंगे और ओपन करेंगे डिडक्टी डिटेल का वही पेज। एंड देन हमें जाना है चलान नंबर फोर के डिडक्टी नंबर टू की उसी लाइन में जो कि रिलेटेड है पेमेंट क्रेडिट से। देखिए ये वो कॉलम है। अब यहाँ पे हमें डेट चेंज करनी है थर्टीएथ जून, जो कि हमारी एक्चुअल क्रेडिट की डेट थी। इसके साथ ही ये एरर भी रेक्टिफाई हो जाएगी। तो चलिए अगेन ट्राई करते हैं हम अपनी रिटर्न फाइल जनरेट करने की, जिसके लिए फिर से हम इसी क्रिएट फाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ हमें फिर से एक मैसेज मिला है कि आपकी एरर फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है। बस इसको ही हमें रिप्लेस करना है एरर रेक्टिफाई करने के बाद। और इसके साथ ही हम यहाँ पे मैसेज देख सकते हैं, हमारी रिटर्न फाइल सक्सेसफुली वैलिडेट हो चुकी है। ओके पे क्लिक करने से हमें एक मैसेज और मिला है कि ये रिटर्न सक्सेसफुली फाइल होने के बाद इसका स्टेटस हम एनएसडीएल की वेबसाइट पे देख सकते हैं। अब अगेन जैसे ही इस ओके पे हम क्लिक करते हैं, हमारा वो फोल्डर ओपन हो जाएगा जहाँ पे ये रिटर्न फाइल सेव हुई है। देखिए ये जो एफ वी यू एक्सटेंशन वाली फाइल है, यही हमारी एक्चुअल रिटर्न फाइल है जो कि हमें सबमिट करनी है डिपार्टमेंट को। और अब इस रिटर्न को फाइल करने के भी दो मेथड हमारे पास अवेलेबल हैं। एक तो इस फाइल को हम डायरेक्टली income tax के वेब पोर्टल पे अपलोड कर सकते हैं और दूसरा टिन फैसिलिटी सेंटर में भी इस रिटर्न को सबमिट किया जा सकता है। हम दोनों ही मेथड डिस्कस करेंगे। वैसे भी एक ऑर्गेनाइजेशन की फर्स्ट रिटर्न टिन सेंटर में ही अपलोड हो सकती है। और अगर हम टिन सेंटर की बात करें तो उसके जरिए रिटर्न सबमिट करने के लिए एक तो ये एफ वी यू एक्सटेंशन वाली फाइल हमें पेन ड्राइव में कॉपी करनी है और दूसरा इसी फोल्डर में हमें एक फॉर्म मिलेगा 27 ए पी डी एफ फॉर्म में। इसका हमें प्रिंट लेके और यहाँ नीचे इसी अथॉराइज्ड पर्सन के सिग्नेचर लेने हैं और फिर इसके बाद F V U extension file के साथ इस प्रिंट को लेके जाना है हमें टिन फैसिलिटी सेंटर में। और अगर हम टिन सेंटर के एड्रेस की बात करें तो इसे हम गूगल पे सर्च कर सकते हैं। टैक्स इन्फॉर्मेशन नेटवर्क यानी प्रोटीन की वेबसाइट पे इसकी सारी लिस्ट अवेलेबल है। इसको हम पिन कोड से भी सर्च कर सकते हैं और स्टेट वाइज भी। यहाँ पे हम अपने स्टेट को सिलेक्ट करके देन लोकेशन एंटर करके सर्च कर सकते हैं, विद एड्रेस लिस्ट हमारे पास आ जाएगी। और ये टिन सेंटर इंडिया की ऑलमोस्ट हर सिटी में ही हमें मिल जाएंगे। लेकिन जब हम इनमें जाके रिटर्न सबमिट करते हैं तो ये एक छोटी सी फीस भी हमसे चार्ज करते हैं। और अब हम बात करते हैं income tax के इस नए वेब पोर्टल के जरिए TDS की रिटर्न कैसे फाइल होती है। देखिए TDS की रिटर्न फाइल करने के लिए इसमें हमें लॉगिन करना है अपने टैन नंबर के साथ और फिर यहाँ इस ई फाइल टैब के ड्रॉप डाउन में हमें ऑप्शन मिलेगा income tax फॉर्म्स का एंड देन इसके आगे यहाँ क्लिक करना है फाइल income tax फॉर्म्स पे।
जिसके बाद income tax फॉर्म्स का ये पेज ओपन हो जाएगा और फिर यहाँ इस पेज के बिल्कुल लास्ट में TDS रिटर्न्स फाइल करने का ऑप्शन अवेलेबल है। हमें जस्ट यहाँ फाइल नाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद TDS TCS return का ये डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। इसमें हमें क्लिक करना है लेट्स गेट स्टार्टेड पे। और अब यहाँ सबसे पहले तो हमें सेलेक्ट करना है अपना फॉर्म नंबर, जो कि है 26 Q other than salary. देखिए, इनमें से रिटर्न फॉर्म चाहे कोई भी क्यों ना हो, लेकिन फाइलिंग प्रोसीजर बिल्कुल एक जैसे ही रहेगा। रिटर्न फॉर्म को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ नीचे हमें सेलेक्ट करना है फाइनेंशियल ईयर, जो कि है 23-24, एंड then यहाँ से सिलेक्ट करना है क्वार्टर नंबर वन। और फिर इस अपलोड टाइप में हम रेगुलर को सिलेक्ट करेंगे। एंड then यहाँ नीचे हमें अटैच करनी है अपनी TDS return की फाइल, जो कि प्रिपेयर की थी हमने utility के जरिए। लेकिन ये फाइल सिर्फ जिप फॉर्मेट में ही अटैच हो सकती है, जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं। और अब इसके लिए अगेन ओपन करेंगे हम TDS return का वही फोल्डर। और यहाँ पे जैसे कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि ये एफ वी यू एक्सटेंशन वाली फाइल ही हमारी रिटर्न फाइल है। यानी अब इसे अपलोड करने के लिए सबसे पहले तो हमें इसको जिप फोल्डर में कन्वर्ट करना होगा, और जिसके लिए इस फाइल को सिलेक्ट करके जस्ट राइट क्लिक करना है एंड then click करना है कंप्रेस टू जिप फाइल पे, और ये फाइल विन जिप के जरिए जिप फोल्डर में कन्वर्ट हो जाएगी, जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं। और अब इस रिटर्न को फाइल करने के लिए अगेन बैक आते हैं हम income tax के इस वेब पोर्टल पे और क्लिक करते हैं यहाँ अटैच फाइल पे एंड then open करते हैं TDS return इस फोल्डर को जिसमें हमारी रिटर्न फाइल अवेलेबल है। एंड then उसी जिप फोल्डर को सिलेक्ट करके क्लिक करना है हमें यहाँ ओपन पे, जिसके बाद ये फाइल यहाँ पे अटैच हो जाएगी। और फिर उसके बाद क्लिक करेंगे हम यहाँ प्रोसीड टू ई वेरीफाई पे, जिसके बाद कंफर्मेशन के इस मैसेज को भी हमने येस करना है। और अब यहाँ इस रिटर्न को ई वेरीफाई करने के लिए हमारे पास कई ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि इसको हम डिजिटल सिग्नेचर के जरिए भी वेरीफाई कर सकते हैं, बैंक अकाउंट के जरिए भी। लेकिन चलिए हम आधार ओटीपी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं, जो कि सबसे ईजी मेथड भी है। और अब यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करके हमें जनरेट करना है आधार ओटीपी एंड then एक नॉर्मल प्रोसीजर के अकॉर्डिंगली ही यहाँ ओटीपी एंटर करके हमें करना है validate and then again confirmation का ये मैसेज हमारे सामने आएगा और जैसे ही हम येस पे क्लिक करते हैं हमारी ये रिटर्न सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। रिटर्न फाइल करने के बाद इसका स्टेटस भी हम डैशबोर्ड पे जाके चेक कर सकते हैं, जिसके लिए ओपन करना है ये व्यू फाइल्ड फॉर्म्स का पेज और फिर यहाँ पे हमें अपनी रिटर्न और उसका स्टेटस दिखाई देगा। वैसे रिटर्न फाइल करने के कुछ दिन बाद उसका स्टेटस हमें ज़रूर चेक करना चाहिए कि वो सक्सेसफुली प्रोसेस हुई है कि नहीं। इवन अगर टिन सेंटर में भी रिटर्न फाइल की गई है तो भी उसका स्टेटस हमें यहीं दिखाई देगा। और रिटर्न के स्टेटस के साथ साथ इसकी एक्नॉलेजमेंट रिसीप्ट्स को भी हम यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। होप सो अब आप TDS की रिटर्न को खुद से फाइल कर पाओगे। अपने सजेशन और कमेंट हमें ज़रूर लिख भेजिएगा। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अकाउंट्स और टैक्सेशन के एडवांस कोर्सेज के लिए आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हो। इस सेशन में इतना ही। Thank you very much.